Assalamualaikum दोस्तों, मैं हूं Mohammad Wasim Ansari and welcome to my channel again. उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे इंशाअल्लाह। तो माशाल्लाह देखिए, एक मैं नई वीडियो के साथ आया हूँ कि the benefits of dates in winter. देखिए, आपने माशाल्लाह benefits of dates की कई सारी वीडियोस पर देखी होंगी और गूगल पे भी देखा होगा कि खजूर के फ़ायदे क्या हैं। लेकिन अब जैसे कि सर्दियाँ शुरू हो रही हैं, अक्टूबर का महीना लग गया है, तो इसके क्या फ़ायदे हैं ज़्यादातर सर्दियों में। और वैसे अक्सर लोग जो है प्रेफर करते हैं कि इसे सर्दियों में खाएँ, लेकिन देखिए ऐसा नहीं है। आप जो आप बारह महीने इसे यूज़ कर सकते हैं, बारह महीने कंज्यूम कर सकते हैं। गर्मियों में भी खा सकते हैं खजूर और सर्दियों में भी खा सकते हैं। बस ये है कि उसकी क्वांटिटी को मतलब ज़्यादा और कम करते रहना है, क्योंकि देखिए खजूर एक ऐसा ड्राई फ्रूट है, ड्राई फ्रूट नहीं कहूँगा, एक फूड है, एक ऐसा फूड है जिसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स रखे हैं अल्लाह ताला ने, और ये इंग्रेडिएंट्स ऐसे हैं जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं, बहुत ज़्यादा नीडी हैं। ठीक है इंशाल्लाह। तो हम ये वीडियो शुरू करते हैं, आपको मैं benefits बताता हूँ, आप ज़रूर देखिए लास्ट तक, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। The first benefit is bone health. Bone health मतलब हड्डियों के लिए बहुत मजबूत, हड्डियों को हमारे हमारी जो हड्डियाँ हैं उसको मजबूत बनाता है। क्योंकि देखिए क्या होता है, सर्दियों में जैसे जैसे सर्दियाँ शुरू होती हैं तो लोगों के मतलब हड्डियों में दर्द होना शुरू हो जाता है। तो और जो खजूर है, खजूर के अंदर ऐसे विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, ठीक है। और और दूसरी बात, इसमें आर्टिफिशियल शुगर नहीं है, इसमें नेचुरल शुगर है, जो कि हमारी बॉडी के लिए, हमारी हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो अगर आप दो तीन से पाँच खजूर या सेवन खजूर हर रोज़ खाएंगे, डेली खाएंगे, तो आपकी बॉडी, जो बॉडी की जो हड्डियाँ हैं, खासकर आपके बच्चों की, आपकी लेडीज़ की, बुज़ुर्गों की, तो उनकी वो हड्डियाँ मजबूत होंगी। टॉपिक है कि हमारे जो जोड़ों का दर्द शुरू होना लग जाता है सर्दियों में, या फिर यहाँ पे नीज़ में, या फिर घुटनों में, कहीं ना कहीं जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है। उन नौजवानों के नहीं होता लेकिन बुज़ुर्गों के होने शुरू हो जाता है। तो उसमें क्या होता है, असल में सर्दियों की वजह से ये चीज़ें अकड़ने लग जाती हैं। और अल्लाह ताला ने खजूर एक ऐसी चीज़ बनाई है जो बहुत गर्म है, बहुत गर्म नहीं कहेंगे लेकिन गर्म है, अपनी अपनी जो उसकी शिफात है उसमें वो गर्म है। तो हम जब बॉडी में उसको कंज्यूम करते हैं, खाते हैं, तो हमारी बॉडी उस चीज़ को लेती है ना, और इसके बाद हमारे जो ब्लड है, ब्लड प्रेशर हमारा इंक्रीज़ होता है, बढ़ता है। तो उस वजह से हमारी जो हड्डियाँ हैं, हमारे जो जोड़ हैं, हमारे जो नीज़ के घुटनों के जोड़ हैं, वो स्ट्रॉन्ग बनते हैं। और तीसरा टॉपिक है कि heart attack. एक्चुअल में क्या होता है, जो सर्दियाँ आनी शुरू हो जाती हैं तो सर्दियों में क्या होता है, हमारी जो बॉडी है, हमारा जो ब्लड है वो सर्कुलेट करना कम कर देता है, क्योंकि ठंड के मारे ज़्यादा ठंड पड़ती है। वैसे दिल्ली में, इंडिया में इतनी ठंड नहीं पड़ती, लेकिन जहाँ पे ज़्यादा ठंड पड़ती है वहाँ पे क्या होता है, ब्लड प्रेशर जो है उनका डाउन होने लग जाता है, जिस वजह से उनके हार्ट का जो है heart attack आना शुरू हो जाता है, चांसेस बढ़ जाते हैं, रिस्क ज़्यादा बढ़ जाता है। और खजूर एक ऐसी चीज़ है, जब अगर आप इसको कंज्यूम करेंगे डेली बेसिस पे तीन से पाँच या सेवन खजूर, तो क्या होगा, आपके जो वो कोलेस्ट्रॉल है उसे रिड्यूस करेगा, आपके ब्लड प्रेशर को इंक्रीज़ करेगा, और इस वजह से आपकी बॉडी गर्म रहेगी, वार्म रहेगी, तो आपको heart attack के चांसेस कम हो जाएंगे। और एक टॉपिक ये भी है कि हमारा जैसे इंडिया में हम रहते हैं, वी आर इंडियंस, तो इंडिया में क्या होता है, सर्दियों में हमारे फेस्टिवल्स आने शुरू हो जाते हैं। दशहरा आता है, दिवाली आती है, क्रिसमस आती है, ठीक है। तो दशहरे ये फेस्टिवल्स आने के बाद क्या होता है, हमारे जो मिठाइयाँ होती हैं, स्वीट्स होती हैं, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन शुरू हो जाती है। लोग एक दूसरे को मिठाई बांटते हैं, ठीक है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मिठाई ना बांट के कोशिश करें कि खजूर बांटें। खजूर के हाफ हाफ के जी के, वन के जी के बॉक्स आते हैं और ड्राई फ्रूट्स के भी हाफ हाफ के जी के, वन के जी के, पाँच सौ ग्राम के बॉक्स आते हैं। तो कोशिश करें कि वो आप डिस्ट्रीब्यूट करें। उससे क्या होगा, लोगों के पास हेल्दी चीज़ पहुँचेगी, लोग हेल्दी खाना खाएंगे, हेल्दी चीज़ें कंज्यूम करेंगे तो उनकी बॉडी हेल्दी रहेगी। टॉपिक है एनर्जी बूस्टर। आपको सभी को पता है कि खजूर एक ऐसी चीज़ है जो एनर्जी बनाता है, वो भी इंस्टेंट, जल्दी से। अगर आप तीन, पाँच या सेवन खजूर हर रोज़ खाते हैं, ब्लड मिल्क के साथ खाते हैं, तो उससे क्या होगा, आपकी जो बॉडी है ना, उसको कंज्यूम करते करते उसकी आदत पड़ जाएगी, तो आपकी बॉडी एनर्जी में रहने शुरू कर देगी। और जितना आप इसको कंज्यूम करेंगे, आपकी बॉडी इतनी जल्दी एनर्जेटिक होता है ना, एनर्जी बूस्टर हो गया, एनर्जी ड्रिंक हो गई। अब उन वो नहीं पता मुझे कितनी एनर्जी उनमें होती है नहीं होती है, लेकिन ये नेचुरल फूड है, नेचुरल ड्राई फ्रूट है, तो इसके अंदर एनर्जी एक्चुअल में होती है, क्योंकि इसमें आर्टिफिशियल शुगर नहीं, इसमें नेचुरल शुगर होती है, minerals, vitamin, potassium, magnesium, calcium, ये सब अवेलेबल है, वो भी कुदरती अल्लाह की तरफ से। तो अगर आप इसको कंज्यूम करेंगे तो एनर्जी ऑटोमेटिक इंस्टेंट वाली बनेगी। और नेक्स्ट टॉपिक है रिच इन आयरन। ये आयरन में बहुत ज़्यादा रिच होता है, मतलब इसमें क्या है, ये आपके हीमोग्लोबिन जो होता है, आपका ब्लड का जो प्रेशर होता है उसको अप कर कर रखता है, इंक्रीज़ करके रखता है। खासकर ये चीज़ें ना लेडीज़ में ज़्यादा देखी जाती हैं, लड़कियों में ज़्यादा देखी जाती हैं, या फिर मैरिड गर्ल्स या हमारी जो माएँ हैं उनमें देखी जाती है, क्योंकि वो काम ज़्यादा करती हैं लेकिन चीज़ें टेक नहीं करती, कंज्यूम नहीं करती, खाती नहीं हेल्दी चीज़ें, तो उस वजह से उनकी जो बॉडी है, उनका जो ब्लड प्रेशर है वो लो होने लग जाता है, ठीक है, और उनके जो हीमोग्लोबिन है उसका लेवल कम होने लग जाता है। तो अगर आप अपनी लेडीज़ को, अपनी लड़कियों को हेल्दी रखना चाहते हैं तो dates का कंज्यूम ज़रूर करवाएं, डेली बेसिस पे dates ज़रूर खिलवाएं। दो खजूर ही खिलवाएं बेशक, तीन खजूर, दो तीन जितने भी हो सकते हैं, लेकिन डेली बेसिस पे खिलवाएं। तो उससे क्या होगा, उनको हीमोग्लोबिन लेवल जो है अप होएगा, उनकी बॉडी जो है एनर्जेटिक रहेगी और उसके बाद वो कोई भी काम है उसको इंस्टेंटली करती रहेंगी। और नेक्स्ट टॉपिक है प्रेग्नेंट वुमेन। प्रेग्नेंट वुमेन इसलिए ले रहा हूँ मैं ये टॉपिक क्योंकि जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है ना, जब वो प्रेग्नेंट हो जाती हैं और आफ्टर प्रेगनेंसी के बाद जब डिलीवरी हो जाती है तब भी उसे खजूरों की ज़रूरत है और बिफोर डिलीवरी तब भी खजूरों की ज़रूरत है। क्योंकि क्या होता है, ब्लीडिंग के टाइम पे जब डिलीवरी होती है तो बहुत सारी ब्लीडिंग होती है, खून निकलता है, पानी निकलता है, तो इस वजह से बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा कमज़ोरी आ जाती है। और उससे पहले खजूर इसलिए ज़रूरी है डिलीवरी से पहले, क्योंकि जो हमारी औलाद होती है पेट के अंदर, तो उसकी फीडिंग के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है कि खजूर उसको खिलाएं। आप बुज़ुर्गों से भी आपने सुना होगा मे बी, या फिर डॉक्टर भी इस चीज़ को सजेस्ट करते हैं। तो कोशिश करें, आपकी प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं अगर वाइफ या बहन या कोई भी, तो उनको खजूर ज़रूर खिलाएं।
तीन से सात खजूर रोज़ खाएँ और प्रेगनेंसी के टाइम पे और आफ्टर डिलीवरी के बाद भी खजूर ज़रूर खाएँ। ये टॉपिक्स मैंने आपको बताए जो कि मैं कवर करना चाहता था। विंटर्स में मतलब खजूर खाने के क्या फ़ायदे हैं और मैंने आपको चीज़ें बता दी है। देखिए इसमें calcium, vitamin, minerals, potassium, magnesium ये सब अवेलेबल होता है और ग्लूकोज की कमी को पूरा करता है, ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ करता है और आपके जो ब्लड है, ब्लड जो हीमोग्लोबिन है उसके लेवल को बढ़ाता है। ये सारे benefits हैं माशाल्लाह इसके। तो खजूरों का सेवन ज़रूर करें, डेली बेसिस पे ज़रूर कंज्यूम करें। आपको खजूर चाहिए तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरे पास अजवा, कलमी, medjool सारे अवेलेबल हैं माशाल्लाह। और अब मैंने ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर लिए हैं, anjeer, अखरोट, Kaaju, Badam, ये सब अवेलेबल हो गया माशाल्लाह। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी है, तो आप मेरे को कांटेक्ट करें इस नंबर पे। ठीक है, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Assalamualaikum.